आज हम लाए हैं व्रत की छः Recipes जिसे हम बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे कुछ इनोवेटिव और ऑथेंटिक Recipes दी हैं ताकि आप इन्हें घर पर बनाकर एंजॉय कर सकें। खिली खिली sabudana khichdi. जी हाँ, व्रत का नाम आते ही दिमाग में आता है सबसे पहले sabudana khichdi. पर काफ़ी लोगों ने मुझे बोला है कि उनकी खिचड़ी एकदम खिली खिली नहीं बनती है, तो आज मैं आप सबके लिए एकदम परफेक्ट recipe लेकर आई हूँ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ में। इसके लिए मैंने यहाँ पर ये एक कप साबूदाना लिए हैं। आपको जितनी खिचड़ी बनानी है उस अकॉर्डिंग आप साबूदाना लीजिए और इस तरह से जब साबूदाना हम यहाँ एक बोल में डाल देंगे तो इसे हम एक से दो बार पानी से धो लेंगे। इसे पानी से धोना बहुत ज़रूरी है ताकि जो इसके अंदर स्टार्च होता है वह निकल जाए और हमारी खिचड़ी काफ़ी अच्छे से खिली खिली बने। तो ये पहला इंपॉर्टेंट टिप है। मैंने इसे धो लिया है। अब आप पहले से ही बोल बड़ा लें, उसमें हम यहाँ पर पानी डालेंगे। अब पानी इतना ही डालें कि हमारे साबूदाना भीग जाए, बस इतना ही पानी डालना है, ज़्यादा पानी ना डालें, नहीं तो साबूदाना ओवर सोक्ड हो जाएंगे और हमारी खिचड़ी चिपकी चिपकी बनेगी। तो इस तरह से भरने के बाद में हम इसे ढक कर करीब पाँच से छः घंटे के लिए साइड में रख देंगे। फ्रेंड्स, आपको जब ये खिचड़ी मॉर्निंग में बनानी है तो आप इसे नाइट में भी रख, भिगो के रख सकते हैं। अब आप यहाँ पे देखिए कि मेरे ये साबूदाना है अच्छे से भीग चुके हैं। मैं, मैंने पहले से ही रात में ये साबूदाना भिगो दिए थे, तो ये मेरे आप देखिए इस तरह से काफ़ी फूल गए हैं। इन्हें बीच में बिल्कुल टच ना करें, ना ही कोई पानी डालें, बस इस तरह के एकदम परफेक्ट हमारे साबूदाना होने चाहिए। तो आप हाथ डाल के ही देख रहे होंगे काफ़ी ड्राई लग रहे हैं, बिल्कुल आपको अभी लगेगा नहीं कि ये सोक्ड हैं, लेकिन आप जब इन्हें प्रेस करेंगे तो आपको ये एकदम अच्छे से दब जाएंगे। देखिए इसी तरह का हमें यहाँ पे साबूदाना चाहिए, परफेक्ट खिली खिली sabudana khichdi बनाने के लिए। तो अब हमारे ये तैयार हैं। इसके बाद हम आधा कप के करीब ये मूंगफली लेंगे, जिसे मैंने सेक कर छिलके निकाल दिए हैं। अब हम एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें करीब थ्री फोर्थ मूंगफली डाल देंगे और इसका चूरा कर लेंगे और थोड़ी सी मूंगफली हम बचा लेंगे, बाद में इसे काम में लेंगे। आप चाहें तो छिलके वाली मूंगफली भी ले सकते हैं। अब हम इस मूंगफली का चूरा यानी कि पाउडर सा बना लेंगे। हमें एकदम फाइन पाउडर नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा ही बना लेना है। इससे खिचड़ी बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत tasty भी बनती है। तो इस तरह से मूंगफली का चूरा बना लें और उसके बाद में थोड़ी सी मूंगफली भी बचा लें। अब हम यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे और उसमें करीब दो टेबलस्पून घी या तेल डाल लेंगे। ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है। मैं sabudana khichdi हमेशा घी में बनाती हूँ और मैं यहाँ पे कोई नॉनस्टिक कढ़ाई का यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो आपको मैं प्रॉपर recipe दूंगी कि किस तरह से नॉर्मल कढ़ाई में बिना चिपके खिली खिली हम खिचड़ी बना सकते हैं। तो पूरी कढ़ाई में आप इस तरह से घी को लगा दें चारों तरफ, ताकि हमारी जो खिचड़ी है वह नीचे यहाँ पर चिपके ना। और भारी तले की कढ़ाई लीजिए, कढ़ाई मेरी बहुत भारी तले की है। घी को लो फ्लेम पर ही गर्म करेंगे, इसमें हम जीरा डाल देंगे। ध्यान रखें फ्लेम को लो पर ही रखें, यदि हमारी कढ़ाई बहुत तेज़ गर्म हो जाएगी तो साबूदाना इसके ऊपर चिपक जाएंगे। अब मैंने यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्च डाल दी है। हरी मिर्च का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है sabudana khichdi में। आप इसमें एक बार डाल दें और आप यदि बच्चे हैं तो इन्हें बाद में आप निकाल दें, उसके बाद उन्हें सर्व करें। अब मैं यहाँ पर ये जो कुटी हुई हमने मूंगफली रखी थी वह डाल देंगे। जो हमने पीसी थी उसे हम बाद में डालेंगे। इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, हल्का सा पका लेंगे। मैंने दो आलू को पहले से ही बॉईल कर रखा था, उन्हें हम हाथों से रफली क्रश करते हुए इस तरह से डालेंगे। ध्यान रखें आलू को काट के ना डालें, इस तरह से हाथ से तोड़ कर डालें, इससे खिचड़ी का बहुत अच्छा टेस्ट और टेक्सचर आता है। इसे हम करीब एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर भून लेंगे। ध्यान रखें, मैं बार बार कह रही हूँ फ्लेम को लो पर ही रखें, क्योंकि कढ़ाई हमारी ज़्यादा गर्म हुई तो हमारी खिचड़ी की कंसिस्टेंसी और टेक्सचर ख़राब हो सकता है। अब भीगा हुआ साबूदाना हम इसमें डाल देंगे और हम यहाँ पर अब इसमें डालेंगे मसाले। तो इसमें मसाला जाता है काली मिर्च पाउडर और साथ ही में रॉक सॉल्ट, क्योंकि हम व्रत के लिए बना रहे हैं। आप ओनली ब्रेकफास्ट या नॉर्मल डेज़ के लिए बना रहे हैं तो सादा नमक भी डाल सकते हैं। जो मूंगफली हमने कूटी थी यानी पीसी थी उसे हम इसमें डाल देंगे और इसे हम लो फ्लेम पर कंटिन्यूस हिलाते हुए पकाएंगे। ध्यान रखें, मैं बार बार कह रही हूँ फ्लेम को लो पर ही रखें और इसे हम कंटिन्यूस हिलाते जाएंगे। तली पर भी अच्छे से चम्मच को लेते जाएं ताकि ये तली पर चिपके ना। साइड से भी जो हमारी ये साबूदाना के जो दाने दिख रहे हैं इन्हें अच्छे से मिक्स करते जाएं। तो ऊपर नीचे साइड में इस तरह से हम इसे लो फ्लेम पर हिलाते जाएंगे, पकाते जाएंगे। आपको अभी साबूदाना वाइट दिख रहा होगा। करीब दो से तीन मिनट बाद आप देखेंगे तो धीरे धीरे साबूदाना वाइट नहीं दिखेगा, ये ट्रांसपेरेंट हो जाएगा और बहुत ही अच्छे से पक भी जाएगा। देखिए ये काफ़ी अच्छे से पक गया है और ये देखिए अब इस तरह से ये कलर भी इसका चेंज हो गया है। तो इस तरह से हमें यहाँ पे साबूदाना को पका लेना है हिलाते हुए। ऐसा करने से साबूदाना आपस में चिपकते नहीं है और बहुत ही अच्छी खिचड़ी हमारी खिली खिली बनती है। अब मैं यहाँ पे एक चम्मच नींबू का रस डाल दूंगी, साथ ही में ढेर सारा फ्रेश धनिया डालिए और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अच्छे से मिक्स करने के बाद में हमारी ये खिचड़ी करीब करीब तैयार हो चुकी है। अभी हम यहाँ पर आके गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि हमारी खिचड़ी का जो आप साबूदाना देख रहे हैं ये पक चुका है, लेकिन ये एकदम नरम यानी खाने लायक बनाने के लिए हम इसे ढक कर रखेंगे। तो गैस बंद कर दें, उसके बाद में इसे ढक कर करीब पाँच से दस मिनट के लिए साइड में रख दें। दस मिनट के बाद में हमारी खिचड़ी एकदम तैयार है। ध्यान रखें इसे बंद करके, गैस को बंद करके इसे ढककर ज़रूर रखें, उससे हमारी खिचड़ी का एकदम फाइनल परफेक्ट टेक्सचर आता है। तो देखिए कितनी खिली खिली खिचड़ी बनी है हमारी। मैंने इसे बिना नॉनस्टिक कढ़ाई के यूज़ किए हुए ही बना लिया है। बहुत ही बढ़िया खिचड़ी बनी है, आप इसे ज़रूर बनाएं और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर बताएं। Thank you. मैंगो सीज़न में यदि मैंगो की डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ खाने को मिल जाए तो क्या कहना। मैं आज आप सबके लिए व्रत में खाई जाने वाली sabudana mango kheer लेकर आई हूँ, जिसे हम झटपट से बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और tasty बनती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक भारी तले की भगोनी लेंगे और इसे हल्का सा गीला कर लेंगे। अब हम यहाँ पर half litre full cream milk डालेंगे और इसे हाई फ्लेम पर एक बॉईल आने तक पका लेंगे। जब भी आप इस तरह से फुल क्रीम मिल्क को बॉईल करते हैं तो पतीले को हल्का सा गीला कर लीजिए, इससे ये तली पे चिपकता नहीं है। तो इस तरह से हम इसे कंटिन्यूस हिलाते हुए हाई फ्लेम पर बॉईल आने देंगे। आप देख सकते हैं बॉईल आ चुका है और इस तरह से दूध में जब बॉईल आ जाएगा तब हम यहाँ पर इसमें डालेंगे भीगे हुए साबूदाने। मैंने साबूदानों को पहले से ही धोकर पानी के भिगो कर रख दिया था। ये करीब वन फोर्थ कप sabudana है और आप देखिए कितने सॉफ्ट हो चुके हैं। एक घंटे में ही काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। अब हम इन भीगे हुए sabudana को इस दूध में डाल देंगे। तो आप एक हाथ से इसे दूध में डालते जाएं और एक हाथ से आप हिलाते जाएं। ऐसा करने से साबूदाने तली पे चिपकते नहीं हैं, क्योंकि sabudana को यदि आपने एक साथ से डाल दिया तो ये बहुत जल्दी से sabudana चिपक जाता है और जलने लग जाएगा और आपकी खीर ख़राब हो जाएगी। तो इस तरह से अब हम इसे कंटिन्यूस हिलाएंगे। करीब चार से पाँच मिनट में दूध काफ़ी गाढ़ा होने लग जाता है। sabudana अपना स्टार्च छोड़ते ही दूध को गाढ़ा कर देता है। तो देखिए कितना गाढ़ा हो चुका है और हमारी खीर काफ़ी हद तक यहाँ पे अच्छी बन चुकी है। देखिए sabudana भी काफ़ी सॉफ्ट हो गया है और ट्रांसपेरेंट भी हो गया है। आप चाहे तो इसे एक बार दबा के देखें, यदि ये स्पॉन्जी होता है तो यानी sabudana पक गया है। अब ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। अब हम यहाँ पर इसे और नहीं पकाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे आज कम ही चीनी डाल रही हूँ। तो मैं इसमें डालूँगी करीब वन फोर्थ कप चीनी। तो इस तरह से चीनी डालने के बाद में हम फ्लेम को हाई कर देंगे और उसके बाद में हम इसे कंटिन्यूस हिलाते हुए पकाएंगे। चीनी डालते ही दूध हल्का सा पतला हो जाता है, तो इसे हाई फ्लेम पे कंटिन्यूस हिलाते हुए पका लें। करीब एक से दो मिनट हमें और पकाना होगा। चीनी के गलते ही हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे हल्का सा वापस से गाढ़ा करेंगे। और जब आपको लगे कि हाँ चीनी गल चुकी है और ये गाढ़ा हो चुका है, तब हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। और गैस को बंद करने के बाद में हमें इसे यहाँ पर कंटिन्यूस हिलाते हुए ठंडा कर लेना है, क्योंकि अभी हमें इसमें मैंगो फ्लेवर भी डालना है, इसलिए इसे ठंडा करना बहुत ज़रूरी है। आप फ़ैन के नीचे इसे फटाफट से हिला के ठंडा कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए ये काफ़ी ठंडा हो चुका है और काफ़ी गाढ़ा हो गया है। एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है हमारी हमारी ये खीर की। अब हम इसमें करीब हाफ कप ये मैंगो का पल्प डाल देंगे। मैंने इसे मिक्सर में बिना पानी या दूध डाले ही पीसा था और मैंने यहाँ पे अल्फेंसो लिया है, इसलिए इसका कलर इतना बढ़िया है। और मैंने चीनी भी इसीलिए कम डाली थी क्योंकि ये अल्फेंसो काफ़ी मीठा है। तो इस तरह से कितना बढ़िया कलर आ चुका है और एकदम परफेक्ट हमारी यहाँ पर ये कंसिस्टेंसी हमें मिल चुकी है। अब मैं इसके अंदर थोड़े से आम के बारीक कटे हुए पीसेस भी डालूंगी जो बहुत ही अच्छा टेस्ट देते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, पर यदि आपके पास आम ज़्यादा है तो आप इसे ज़रूर डालें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इससे आप यदि ठंडा ठंडा सर्व करेंगे तो जो खाने वाला है वो आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रहेगा। और आप देख सकते हैं कितने सिंपल इंग्रेडिएंट्स हमने इसे बना लिया है। अब मैंने एक सर्विंग बोल को इस तरह से गार्निश कर लिया है। आप चाहे जैसे इसे सर्व कर सकते हैं, पर इसे ठंडा ही सर्व करें, एकदम चिल्ड सर्व करेंगे, बहुत ही अमेजिंग लगता है। इसे व्रत के दिनों के साथ साथ आप पार्टीज़ में भी एंजॉय कर सकते हैं। सिंपल से इंग्रेडिएंट्स है, झटपट से बन जाता है और देखने में कितना टेम्पटिंग है ही। फ्रेंड्स, इसी तरह की Recipes के लिए हमारे साथ बने रहें। यदि आपको ये recipe पसंद आती है तो कमेंट में ज़रूर लिखें। मिलते हैं एक नई recipe के साथ। Thank you.
व्रत के खाने का नाम दिमाग में आते ही सबसे पहले आता है ढेर सारा घी, तेल और बहुत सारी मेहनत। आज मैं आपके लिए साउथ इंडियन स्टाइल व्रत के उत्पम और साथ ही मैं बहुत ही टेस्टी साउथ इंडियन चटनी लेकर आई हूँ, जिसे हम बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से बना लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसे सोक करने के लिए ये मोरधन यानी कि सामक राइस ले लेंगे। जी हाँ, ये व्रत वाले चावल होते हैं और इजीली किसी भी किराना स्टोर पर मिल जाते हैं। सूजी से थोड़े मोटे होते हैं। तो इस तरह के चावल आप ले लीजिए। इन्हें एक से दो बार आप पानी से अच्छे से धो लीजिए और धोने के बाद में हम करीब आधा घंटे के लिए इन्हें भिगा के रख देंगे। इन्हें बहुत ज़्यादा भिगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही ईजीली भीग जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं। तो अब भीगने के बाद हम इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और इसे हम एक मिक्सर जार में डाल देंगे। तो जब कभी आपको इस तरह से कुछ हेल्दी खाना हो तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो सारा सामक राइस मैंने डाल दिया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे दो टेबलस्पून ये सिंघाड़े का आटा। आपके घर में कुट्टू का आटा या कोई भी फलाहारी आटा है वह भी ले सकते हैं। मेरे पास ये था तो मैंने यहाँ पे सिंघाड़े का आटा डाल दिया है। दो टेबलस्पून सिंघाड़े का आटा डालें। अब हम यहाँ पे डालेंगे हाफ कप के करीब दही। तो दही आप यदि थोड़ा सा खट्टा लेंगे तो ये काफ़ी अच्छा टेस्ट देता है, क्योंकि साउथ इंडियन में food में इस तरह से फर्मेंट किया हुआ ही खाना खाया जाता है। एक हम यहाँ पे ग्रीन चिली यानी हरी मिर्च ले लेंगे, तो ये अपने तीखेपन के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आप अदरक खाते हैं व्रत में तो अदरक भी इसमें ज़रूर डालें। अब हम इसे पीस लेंगे। तो फटाफट से एक से दो बार घुमाने पर ही काफ़ी अच्छे से पिस जाता है और इस तरह का हमें यहाँ पे गाढ़ा पेस्ट चाहिए। तो देखिए, ज़रूरत से ज़्यादा आप इसे पानी ना डालें, ना ही इसे आप पतला करें। मैंने कोई पानी का यूज़ यहाँ पे नहीं किया है। अब मैंने पहले से ही एक आलू को बॉईल करके छील लिया है, ये ठंडा है। इसे ग्रेट करते हुए ही इस मिक्सर जार में हम डाल देंगे। आलू डालने से इसमें काफ़ी अच्छी बाइंडिंग आएगी और व्रत के खाने में इस तरह से आलू डाला जाता है तो इससे काफ़ी अच्छा पेट भी फिल फुलिंग रहता है और जल्दी से पेट भर जाता है। अब हम इसे एक बार वापस से मिक्सी में पीस लेंगे। तो आप देख सकते हैं अभी हमारा मिक्सचर जो है काफ़ी थिक हो गया है। तो इसी तरह का उत्पम का बैटर बनाया जाता है। तो मैंने ऐसी कंसिस्टेंसी में इसे रखा है। यदि आपको लगे कि ये थोड़ा गाढ़ा है और आपको पतले उत्पम बनाने हैं तो आप एक टेबलस्पून यहाँ पानी डाल सकते हैं। ज़रूरत के अकॉर्डिंग ही पानी डालें, अननेसेसरी पानी ना डालें। एक हाफ टी स्पून हम यहाँ पे काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और एक टीस्पून हम यहाँ पे सेंधा नमक डाल देंगे। और साथ ही आप यहाँ पर थोड़ा सा फ्रेश धनिया डाल दीजिए और जो भी सब्जियाँ आप यहाँ पर व्रत में खाते हैं वह भी डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं थोड़ी सी यहाँ पे हरी मिर्च भी डाल रही हूँ, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। मुझे हरी मिर्च का फ्लेवर पसंद है। अब इसे मिक्स करके हम 10 से 15 मिनट के लिए ढककर साइड में रख देंगे। अब मैंने यहाँ पे चटनी के लिए यहाँ एक टीस्पून घी को गर्म कर लिया है। आप तेल भी यूज़ कर सकते हैं और इसमें हाफ टी स्पून हम यहाँ पे जीरा पाउडर डाल, जीरा डाल देंगे और इसे तड़कने देंगे। अब वन फोर्थ कप हम यहाँ पे मूंगफली डाल देंगे और इसे हल्का सा लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा ब्राउन स्पॉट्स इस पर आ जानी चाहिए, ओवर कुक ना करें, नहीं तो ओवर कुक करने से मूंगफली हल्की सी कड़वी हो जाती है। अब इसमें डालेंगे चार सूखी लाल मिर्च। ये मेरी तीखी वाली हरी मिर्च, लाल मिर्च है, तो इसे इसे डाल के अच्छे से भून लीजिए। फ्लेम को लो पर ही रखिए, ओवर कुक ना करें, नहीं तो मिर्ची जल जाएगी। अब मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून के करीब डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा डाल रही हूँ। यदि ये नारियल का बुरादा अपना डालना चाहें तो फ्रेश नारियल भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और इसे भी हम यहाँ पे कुछ सेकंड्स के लिए लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे और गैस को बंद कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने के लिए रखेंगे। ठंडा होने के बाद में हम इसे एक मिक्सर जार में डाल देंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और बहुत ही अच्छे से इसे पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये व्रत के दिनों की साउथ इंडियन स्टाइल चटनी आपको बेहद पसंद आएगी, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। स्वाद के लिए हम यहाँ पे आधा चम्मच यहाँ पे रॉक सॉल्ट और थोड़ा सा हम नींबू का रस डाल देंगे। आप यदि इमली व्रत में खाते हैं तो इमली का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा पानी डाल के, जैसा कि मैंने पहले बताया था, इसे हम पीस लेंगे क्योंकि मूंगफली वाली चटनियों में पानी थोड़ा ज़्यादा लगता है, तो पानी आप बाद में भी इसमें डालें। मैंने एक बार और पानी डाला था, तब जाके ये हमारी चटनी इस तरह की कंसिस्टेंसी की पिस कर आई है। तो इस चटनी को आप इस तरह से पीसने के बाद में साइड में रखें। अब हम यहाँ पे इसमें तड़का लगाएंगे। तो एक टीस्पून घी या ऑयल जो भी आप खाते हैं व्रत के दिनों में, उन्हें आप उसे आप गर्म कर लें। थोड़ा सा मैं यहाँ पे जीरा डाल दूँगी। मैं जीरा यहाँ पे इसलिए डाल रही हूँ, काफ़ी लोग व्रत में राई नहीं खाते हैं। थोड़ी सी करी पत्ता डाल दूँगी। तैयार तड़के को हम तैयार चटनी में डालेंगे। तो पिसी हुई चटनी को इस तरह से बोल में निकाल लीजिए और गर्मा गर्म तड़का इसमें डालकर आप इसे ढक दीजिए। बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आता है। एक बार मिक्स कर दीजिए और तैयार है हमारी व्रत वाली साउथ इंडियन स्टाइल चटनी, जो कि बेहद टेस्टी बनती है। और इसे साइड में रखें। अब हम बैटर को चेक कर लेते हैं। बैटर अच्छे से भीग चुका है और यदि आपको और खट्टापन पसंद है तो इसे आप दो घंटे के लिए फर्मेंट होने के लिए भी रख सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक नॉन स्टिक पैन को हल्का सा घी से ग्रीस कर लिया है। बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हमारा यहाँ पे ये नॉन स्टिक पैन है। दो टेबलस्पून भर के हम बैटर को इसमें डालेंगे और इसे हल्का सा स्प्रेड कर देंगे। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं, क्योंकि उत्पम थोड़े से मोटे ही बनते हैं। तो मैं यहाँ पर इस तरह से इसे स्प्रेड कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा और बारीक धनिया, हरा धनिया और थोड़ी सी हरी मिर्च भी बुरक सकते हैं, इससे काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और यदि आप टमाटर खाते हैं तो टमाटर भी हल्के से यहाँ पे कट करके डाल सकते हैं। अब हम इसे फ्लिप कर देंगे और दूसरी साइड से भी इसे इस तरह से ढककर सेक लेंगे, क्योंकि ये मोटा है इसीलिए हम यहाँ पे इसे ढककर सेकने के लिए रख रहे हैं ताकि अच्छे से अंदर से भी पक जाए। अब दोनों तरफ से अच्छे से कलर आ चुका है, बहुत अच्छा ये इसका कलर है ये, क्योंकि हमने यहाँ पे सामक राइस और सिंघाड़े का आटा डाला है तो उसका कलर इसी तरह से आएगा। तो इसी तरह से सारे उत्पम तैयार कर लीजिए और इन्हें तैयार करके गर्मा गर्म आप चटनी के साथ में एंजॉय कीजिए। जो चटनी हमने आज यहाँ बनाई है आप उसे रेगुलर बेसिस पे भी बना सकते हैं, बहुत ही मज़े की लगती है। तो इस बार व्रत के दिनों में इस हेल्दी खाने को ज़रूर बनाएं और व्रत के दिनों को मज़े से एंजॉय करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में, और आपको कैसी Recipes चाहिए हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। Thank you.
क्या आपके sabudana vada फ्राई होते वक्त फट जाते हैं या बहुत अधिक तेल पी लेते हैं, ऊपर से करारे नहीं बनते हैं, अंदर से एकदम सॉफ्ट नहीं होते हैं? तो ये रेसिपी एकदम आपके लिए है। आज मैं ये रेसिपी लेकर आई हूँ एकदम इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ में। इसके बाद आपके साबूदाने वड़े भी बहुत ही बढ़िया करारे और क्रिस्पी बनेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इन्हें बनाना। साबूदाना का वड़ा बनाने के लिए सबसे पहले साबूदाना को सोक करना पड़ता है। इसके लिए हम साबूदाना को लेंगे, क्लीन पानी से इसे धो लेंगे और धोते ही हम इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे और ढक कर इसे करीब दो घंटे के लिए साइड में रख देंगे। बीच बीच में आप इसमें हल्का सा पानी स्प्रिंकल करते रहें ताकि ये सॉफ्ट और मॉइस्ट बने रहें। हमें इन्हें बहुत ज़्यादा ओवर सोक नहीं करना है, ध्यान रखें। बस हाथ से इस तरह से दबाने पे ये दब जाने चाहिए, तभी हमारे वड़े बहुत ही बढ़िया बनेंगे। अब मैंने यहाँ पे 250 ग्राम साबूदाना के साथ ही 250 ग्राम आलू को पहले से ही बॉईल करके अच्छे से ठंडा कर लिया था। उसके बाद इसे मैश कर लें और उन्हें इसमें मिक्स करें। अब मैंने यहाँ पर चौथाई कप के करीब कुटी हुई मूंगफली ली है और साथ ही में हम यहाँ पर इसमें मसाले डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च का बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इसके अंदर। फ्रेश धनिया भी डालें और हम इसमें काली मिर्च पाउडर और एक चम्मच हम यहाँ पे रॉक सॉल्ट यानी सेंधा नमक डालेंगे। इन सभी चीज़ों को खूब अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं जब इन्हें मैं मिक्स कर रही हूँ तो ये बहुत ज़्यादा गीला नहीं है। यदि ये बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा तो जब आप इन्हें फ्राई करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेते हैं फ्रेंड्स। इसलिए इस तरह से हमें यदि साबूदाने को सोक करेंगे तो हमारे साबूदाने वड़े बहुत अच्छे बनेंगे। ये बहुत ही बढ़िया डो बनकर आया है। अब एक हाथ में एक मुट्ठी भरकर आप मिक्सचर लें और हाथों से खूब अच्छे से इसे एकदम टाइट बॉल की तरह बना लें। उसके बाद में आप हथेलियों से इसे दबा लें, साइड्स को अच्छे से इन्हें फर्म अच्छे से राउंड शेप बना लें, इवन कर लें। उसके बाद में हम यहाँ पर इस तरह से टिक्कियाँ बना लेंगे। तो हमें इन्हें जब भी बनाना है तब सबसे पहले एक टाइट बॉल बनाएं, उसके बाद में इसे फ्लैट करें और इसकी जो साइड्स हैं उन्हें अच्छे से आप इवन कर दें ताकि जब हम इन्हें फ्राई करें तब ये फटे ना। तो ये छोटे छोटे से टिप्स हैं, यदि आप इन्हें फॉलो करेंगे तो आप बहुत ही कम तेल में बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी कुरकुरे sabudana vada बना पाएंगे। तो इस तरह से हम सभी टिक्कियों को तैयार कर लेंगे। जब ये टिक्कियाँ तैयार हो जाएंगी तब हम इन्हें कम से कम 30 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे। जी हाँ, यदि आप इन्हें फ्रिज में रखेंगे तो ये कम ऑयल एब्जॉर्ब करती हैं और ये बिल्कुल भी नहीं फटते हैं। इस टिप को आप ज़रूर आजमाइएगा और हो सके तो दो घंटे के लिए रख दें। अब मैंने तेल को पहले से ही हाई फ्लेम पर गर्म कर दिया था और इन्हें हाई फ्लेम पर ही हमें तलना है। ध्यान रखें वड़े एकदम ठंडे हैं, तेल एकदम तेज़ गर्म है तो और फ्लेम को भी हाई पर ही रखना है और इन्हें इसी तरह से फ्राई करना है। तेल की और गैस की आप फ्लेम बिल्कुल भी कम ना करें क्योंकि हमने यहाँ पे ठंडे वड़े डाले हैं। तेल का टेम्परेचर अपने आप ही कम हो जाएगा। इन्हें हमें इसी तरह से फ्राई करना है और डालते ही एकदम इन्हें आप टच ना करें, इन्हें हल्का सा फ्राई होने दें। जब आपको लगे हल्के से ब्राउन हो गए हैं उसके बाद इन्हें पलट लें। दूसरी साइड से भी सेम ऐसे ही लाइट ब्राउन होने तक इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। अभी तक हमारी फ्लेम एकदम हाई पर है।
क्योंकि हमें वड़ों को ऊपर से अच्छे से क्रिस्प कर लेना है और अंदर से एकदम मॉइस्ट कर लेना है। यदि हम पहले से ही तेल की और गैस की फ्लेम को लो कर देंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा ऑयल पी लेते हैं। और आप देखिए कितने बढ़िया ये कलर आया है। अब हम यहाँ पर इन तले हुए वड़ों को बाहर निकाल लेंगे। बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बने हैं और आप देख सकते हैं इन्होंने बिल्कुल भी ऑयल एब्जॉर्ब नहीं किया है, जो कि आपको ऊपर की सतह देखने से ही मालूम पड़ रहा है और बहुत ही क्रिस्पी भी बने हैं। बहुत ही बढ़िया साबुदाने बड़े बन गए हैं। झटपट से बनने वाले इन साबुदाने वड़ों को व्रत के अलावा आप कभी भी एंजॉय कर सकते हैं। कितने अंदर से मॉइस्ट हैं, ऊपर से एकदम क्रिस्पी हैं। इन्हें आप हरी चटनी के साथ सर्व करें और एंजॉय करें। आज हम बनाएंगे व्रत में खाए जाने वाली soupy sabudana khichdi. जी हाँ, आप इसे खा के पिएं या पी के खाएं, बहुत ही अमेजिंग और tasty और डिफरेंट recipe है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे आधा कप साबूदाने लिए हैं। इन साबूदाना को हम यहाँ पे भिगोएंगे नहीं, सिर्फ हमें यहाँ पे वॉश करना है। तो जब भी आप यहाँ पे साबूदाना भिगोना भूल जाएं तब इस खिचड़ी को ज़रूर बनाएं, बहुत ही अमेजिंग टेस्ट आता है। तो यहाँ पर हम इसे धो लेंगे। तो छलनी में इस तरह से आप साबूदाना को लें और उसके बाद में आप इसे धो लें। मैं यहाँ पे जो खिचड़ी बना रही हूँ तीन लोगों के लिए एकदम परफेक्ट है। तो इतने से साबूदाना से ढेर सारी हमारी खिचड़ी बनकर आ जाएगी। अब इसे आप साइड में रख दें। उसके बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। अब हम यहाँ पे एक कढ़ाई लेंगे और इसमें एक चम्मच घी लेंगे और इसे लो फ्लेम पे गर्म कर लेंगे। अभी हम यहाँ पे इसे गर्म करने के बाद में इसमें मूंगफली को रोस्ट करेंगे। आप चाहें तो मूंगफली को बिना रोस्ट करे भी डाल सकते हैं, पर रोस्टेड मूंगफली का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और मैंने आज यहाँ पे छिलके वाली मूंगफली ली है, आप चाहें तो बिना छिलके वाली मूंगफली का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को कौन सी सिटी से देख रहे हैं हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और आपके यहाँ किस तरह की sabudana khichdi बनती है वह भी बताएं, और क्या-क्या आप ऐड करते हैं, क्या-क्या आप नहीं डालते हैं। तो इस तरह से मूंगफली निकाल ली है। अब उसी सेम कढ़ाई में हम एक चम्मच घी और डाल देंगे और इसे लो फ्लेम पे गर्म करेंगे। एक चम्मच हम यहाँ पे जीरा लेंगे, इसे तड़कने देंगे। साथ ही हम यहाँ पे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च लेंगे और साथ ही मैं यहाँ पे डाल दूँगी एक आलू। ये कच्चा आलू है जिसे मैंने छील के इस तरह से क्यूब्स में कट कर लिया है। बहुत ज़्यादा बड़े टुकड़े ना करें। इस तरह से हम यहाँ पे घी में इन्हें फ्राई करेंगे। हल्का सा हमें यहाँ पे शैलो फ्राई करना है। इसे जो खिचड़ी में आलू जब हम खाएंगे तो बहुत ही अच्छा और मज़ेदार टेस्ट आता है। मुझे तो इस तरह से साबूदाना में ही तले हुए आलू बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो इस तरह से सभी चीज़ें अच्छे से हमारे यहाँ पे रोस्ट हो रही हैं। फ्लेम को हमने बिल्कुल लो पे ही रखा है। अब हमने जो साबूदाना को धोया था उन्हें यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे और साबूदाना को भी घी में ही रोस्ट करेंगे। ऐसा करने से साबूदाना भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवरफुल हो जाता है और जब आप खिचड़ी खाएंगे तो आपको खुद को ही अंतर मालूम पड़ जाएगा कि हमने यहाँ पे इसे घी में क्यों रोस्ट किया था। कुछ करीब मिला के हम यहाँ पे एक मिनट तक इन्हें इस तरह से रोस्ट करेंगे। ऐसा करने से साबूदाना हल्का सा हमारा सॉफ्ट भी हो जाएगा और साथ ही ये थोड़ा सा घी में पक भी जाएगा। मैंने यहाँ पर इसे ढक कर करीब दो मिनट तक और पकाया है ताकि आलू हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं।
अब हमने इसे ढक्कन हटा दिया है। आप यहाँ पे देखेंगे कि जो साबूदाने हैं वो हल्के से फूलने लग गए हैं। सिर्फ हमें एक से दो मिनट इन्हें रखना है, क्योंकि अभी हमें इसे और पानी डाल के पकाएंगे तभी हमारी बहुत अच्छे से पक जाएगी और आलू भी पक जाएंगे। अभी आलू भी हमारे काफ़ी कच्चे हैं। अब मैंने जितना साबूदाना लिया था, यानी मैंने आधा कटोरी साबूदाना लिया था, तो मैं यहाँ पे दो कटोरी भर के पानी का डाल दूँगी। साथ ही डालेंगे हम एक चम्मच यहाँ पे रॉक सॉल्ट और आधा चम्मच यहाँ पे हम काली मिर्च डालेंगे। हमने हरी मिर्च भी यहाँ पे तीखी वाली यूज़ की थी, जिसका बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है, इसलिए मैंने काली मिर्च कम यूज़ की है। तो फ्रेंड्स, जो भी आपके यहाँ पे व्रत पे नहीं खाया जाता है उसे आप स्किप कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग मसाले डाल सकते हैं। तो इस तरह से हम इसे एक बार मिला लेंगे अच्छे से और इसमें बॉयल आने देंगे और इसे ढक कर करीब हम यहाँ पे मिनिमम लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकने देंगे। 10 मिनट में साबूदाना भी गल जाएगा, साथ ही आलू भी बहुत ही अच्छे से पक जाता है। इसे फ्लेम को लो पे ही रखना है और आप देख सकते हैं साबूदाना गल गया है और ये काफ़ी ट्रांसपेरेंट भी हो गया है और आलू भी पक गया है हमारा। तो इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें यहाँ पे चाहिए, क्योंकि अभी जब भी हम इस गैस को बंद करेंगे उसके बाद भी ये थोड़ा सा गाढ़ा होता है। अब मैंने यहाँ पे एक कटा हुआ टमाटर ले लिया है, साथ ही रोस्टेड मैंने यहाँ पीनट्स भी डाल दिए हैं। यदि आप टमाटर नहीं खाते हैं तो आप यहाँ पे लेमन जूस भी डाल सकते हैं। और ढेर सारा मैं यहाँ पे फ्रेश धनिया डाल दूँगी और इस तरह से हमारी खिचड़ी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। एक बार हम इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अब आप गैस को बंद कर दें और पाँच मिनट के लिए आप इसे इसी तरह से रहने दें तो आपकी परफेक्ट खाने लायक खिचड़ी बन जाएगी। इसे जब भी बनाएं गर्मा गर्म ही खाएं, बहुत ही मज़े की लगती है फ्रेंड्स। इवन आप इसे लंच और डिनर में बिना व्रत के भी बनाकर खा सकते हैं। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you. सिर्फ दो चम्मच घी से बनाए व्रत में खाए जाने वाले ये टेस्टी मोतीचूर के लड्डू, इन्हें हम बनाएंगे सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से। बिना चाशनी बिना झारे के ये लड्डू बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। इन व्रत के दिनों में इन लड्डुओं को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको और आपकी फैमिली मेम्बर्स को ज़रूर पसंद आएंगे। बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट लगते हैं। हम इन लड्डू को साबूदाना से बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे छोटे वाले साबूदाना, जिसे कि नायलॉन साबूदाना भी कहते हैं, किसी भी ग्रोसरी स्टोर पे या सुपरमार्केट में मिल जाएंगे। एक कप साबूदाना लें और आप इसे दो से तीन बार अच्छे से धो लें। ये आप देखिए कितने बारीक होते हैं और नॉर्मल वाले साबूदाना इतने मोटे होते हैं और ये इस तरह से एकदम बारीक वाले साबूदाना होते हैं। इन्हें हम दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लेंगे। उसके बाद में करीब एक गिलास पानी या फिर इतना पानी डालें कि इसके ऊपर बिल्कुल थोड़ा सा आधा सेंटीमीटर के करीब ऊपर आए और इसे हम इस तरह से भिगोकर करीब दो से तीन घंटे के लिए ढककर साइड में रख देंगे। और भीगने के बाद में ये साबूदाना काफ़ी फूल जाएंगे और आप देखिए एकदम पानी इसका सूख चुका है, यानी पानी एब्जॉर्ब हो चुका है। और इस तरह से एक बार हम इन्हें लाएंगे और आप देखें इन्हें दबाकर ये अच्छे से दब जाने चाहिए। तो इस तरह से एकदम सॉफ्ट हमें sabudana चाहिए, तभी हमारे एकदम परफेक्ट लड्डू बनकर आएंगे। एक बर्तन लें और उसके अंदर हम दो चम्मच के करीब देसी घी डाल देंगे। आप घी कम भी डालेंगे तो भी ये लड्डू बड़ी बढ़िया बनेंगे।
अब हम इसमें भीगा हुआ sabudana डालेंगे जिसे हमने भिगोया था। फ्रेंड्स, यदि आपके पास में ये बारीक वाला sabudana नहीं है तो आप मोटे वाले साबूदाने से भी बना सकते हैं। कोई इतना टेस्ट टेक्सचर किसी में फ़र्क नहीं आएगा। बस ये छोटे वाले साबूदाने से लड्डू खूबसूरत लगते हैं और एकदम इसका मोतीचूर जैसा लुक आता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर ये वाले sabudana लिए हैं। अब हम इन्हें लो फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और इन्हें हमें तब तक पकाएंगे जब तक इनमें स्टिकीनेस ना आ जाए और हल्के से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो कंटिन्यूस हिलाते हुए हमें इन्हें इसी तरह से पका लेना है। काफ़ी अच्छे से सोख होने के बाद ही आप इस तरह से इन्हें यहाँ पर रोस्ट करने की तैयारी स्टार्ट कीजिएगा। एक बार यदि आपने बिना भीगे इन्हें रोस्ट कर दिया तो उसके बाद में लड्डू अच्छे नहीं बनेंगे, बहुत ज़्यादा चिपचिपे से बन जाएंगे। तो इस तरह से आप देखिए काफ़ी हमारे यहाँ पे ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं sabudana. ये छोटे sabudana है, इन्हें कम टाइम लगता है। अब हम इसमें एक कप चीनी डाल देंगे। तो एक कप मैंने sabudana लिया था, उसमें एक कप चीनी और साथ ही में थोड़ा सा रेड ऑरेंज food कलर डालेंगे। ये ड्राई पाउडर फॉर्म में आता है, मैंने थोड़ा सा इसे पानी में सोक कर लिया था, उसके बाद में इसमें डालें और इसे हम अच्छे से कुक कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे चीनी पिघलेगी और इस चीनी में ही हमें इसे sabudana को हिलाते हुए पका लेना है। देखिए चीनी पिघल चुकी है। अब हमें इसे एकदम गाढ़ा होने तक पकाना है, जब तक ये पैन छोड़ने ना लगे। इसे कंटिन्यूस इसी तरह से हम लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। तो इस तरह से कंटिन्यूस हिलाते जाएं और इसे हम गाढ़ा करते जाएंगे। फ्लेम को बिल्कुल भी हाई ना रखें, नहीं तो ये चाशनी हमारी गाढ़ी हो जाएगी। तो आप देखिए धीरे धीरे ये गाढ़ा हो रहा है, कलर भी काफ़ी बढ़िया आ रहा है। अभी आपको यहाँ पे sabudana का वाइट कलर दिख रहा है, पर जैसे जैसे हम पकाते जाएंगे और इसे थोड़ी देर के लिए रखेंगे तो sabudana भी एकदम ऑरेंज कलर ले लेगा और एकदम अच्छे से ये सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इस तरह से देखिए काफ़ी अच्छे से हमारा ये मिक्सचर ड्राई हो चुका है। अब हम यहाँ पर इसमें चॉप्ड नट्स डालेंगे और आधा चम्मच हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको यहाँ पे जो भी नट्स पसंद है आप वो यहाँ पर डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे और इस तरह से पैन जब छूट जाएगा तो हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें, पहले से गैस को बंद कर देंगे तो इसका अच्छे से शेप नहीं आएगा। तो इस तरह से गाढ़ा होने के बाद ही हम गैस को बंद करेंगे और किसे किसी एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ट्रांसफ़र करने के बाद में इसे करीब चार से पाँच मिनट हम इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे ताकि हम इसे टच कर सकें और इसके हम लड्डू बना सकें। तो इस समय ये लड्डू बनाने लायक ये मिक्सचर हो चुका है और इसे आप घीस लगे हाथों से अच्छे से लड्डू का शेप दे दें। बहुत ही आसानी से इसके लड्डू के शेप बन जाते हैं क्योंकि ये काफ़ी गीला मिक्सचर रहता है और हमने इसमें कोई पानी का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ चीनी और sabudana लिया है और घी लिया है। तीन इंग्रेडिएंट से बहुत ही बढ़िया हमारे ये tasty मोतीचूर के लड्डू बन जाते हैं जो कि हम व्रत में खा सकते हैं। इन्हें आप बनाकर दो से तीन दिन पहले भी रख सकते हैं और इन्हें आप बनाकर गिफ्ट भी कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और tasty लड्डू लगते हैं और बनाने में एकदम सिंपल है, कम से कम इंग्रेडिएंट में बहुत ही tasty और बढ़िया सुंदर लड्डू बने हैं। तो इस तरह से मैंने सारे लड्डू बना लिए हैं और उसके बाद में आप इन्हें मनपसंद अनुसार गार्निश कर सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे पिस्ता कतरन से गार्निश कर रही हूँ। तो इस तरह से आप इस लड्डू की recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही खूबसूरत, tasty और सॉफ्ट हमारी मॉइस्ट लड्डू बनकर तैयार हो चुके हैं। देखते ही आ रहा है ना मुंह में पानी, तो इसे ट्राई करना तो बनता है और बनने के बाद में आप हमें अपनी एक्सपीरियंस ज़रूर बताएं।